In human being. Human being में टाइफाइड फीवर काज करता है। These pathogen generally enter the small intestine. Enter small intestine में क्या होता है, जनरली एंटर करता है through food and water contaminated, मतलब दूषित भोजन और दूषित जल के थ्रू, ठीक है। अब माइग्रेट टू अदर आर्गन, और अदर आर्गन में किस किसके थ्रू मैंने बताया था आपको, ब्लड के थ्रू सब आर्गन में चला जाता है। सारी चीज़ें मैं बताता हूँ आपको, बस सुनना है। एनसीईआरटी में इंटरेस्ट अपने आप। Sustained high fever 39 to 40 degree से मैं बताया था कि 39 टू 40 डिग्री सेल्सियस फीवर हो जाएगा। Weakness, stomach pain, constipation, headache and loss of appetite are some of the common symptom of this disease, ठीक है। बहुत ध्यान से पढ़िए। Intestinal perforation and death may occur in severe cases. Typhoid fever could be confirm by Widal test, मतलब बता, मैंने आपको बताया था किस चीज़ से टाइफाइड फीवर को कंफर्म किया जाता है, विडाल टेस्ट के थ्रू, ठीक है। और ये classic case in medicine that of Mary Mallon, nickname Typhoid Mary, is worth mentioning here. She was a cook by profession, मतलब बाई प्रोफेशन बताया था मैंने आपको, एक विदेशी महिला थी, उनका नाम मैरी मेलान था, निकनेम टाइफाइड मैरी था। तो उन्होंने बाई प्रोफेशन एक कुक थी and was a typhoid carrier who continue to spread the typhoid for several year through the food she prepared. मतलब फूड जो बनाती थी कई वर्षों तक, उसके थ्रू उन्होंने टाइफाइड बांटा सबको। Bacteria like Streptococcus pneumoniae and Haemophilus influenzae, दूसरी जो disease दी गई, मैंने निमोनिया की बात की थी, तो bacteria like Streptococcus pneumoniae and Haemophilus influenzae are responsible for the disease pneumonia in human. मतलब दो ये क्या है, बैक्टीरिया हैं जो कि निमोनिया काज करती हैं ह्यूमन में, which infect the alveoli air filled sacs of the lungs as a result of the infection. मतलब ये लंग को इफेक्ट कर, लंग के एल्वियोलाई को इफेक्ट करती हैं, result of the infection. The alveoli get filled with fluid. मैंने बताया था कि एल्वियोलाई जो होती है वो फ्लूइड से भर जाती है। To severe problems in respiration, और रिस्पायरेशन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। The symptoms of pneumonia include fever, chills, cough and headache. तो सिम्टम है निमोनिया के, क्या सिम्टम है, जो सिम्टम क्या होते हैं, सिम्टम वो होते हैं जो किसी disease के या कोई भी बॉडी फंक्शन जो आपके शरीर में हो रहा है वो जब आपको इफेक्ट होगा, जो इफेक्टेड होगा, तो कुछ न कुछ उसके लक्षण दिखाई देते हैं, ऊपर से देखने में लग जाता है कि ये चीज़, ये लक्षण दिखाई दे रहे हैं, इसका मतलब आपको ये रोग है। तो लक्षण वो होते हैं जो किसी भी रोग को पता लगाने में हेल्प करते हैं, ठीक है, वही सिम्टम होते हैं। तो symptom of pneumonia include fever, chills, cough and headache. In severe cases the lips and finger nails may turn to grey to bluish. Grey to bluish हो जाता है ये किसका कलर, फिंगर के नेल्स का और लिप्स का। लिप्स समझ लेना, वो होठ, ठीक है। A healthy person acquires the infection by inhaling the droplets aerosol result by an infected person. मतलब जो हेल्दी पर्सन है वो कैसे इसको एक्वायर करेगा, वो एक्वायर करेगा एरोसॉल्स या ड्रॉपलेट के थ्रू जो कि disease वाले पर्सन से निकला है, ड्रॉपलेट या एरोसॉल, उसके थ्रू जो है वो एक्वायर करेगा, ठीक है।
Are by the released by an infected person or even by sharing glasses and utensils, मतलब जो ग्लास आप शेयर कर रहे हैं किसी के साथ with an infected person. Dysentery, plague, diphtheria are the some of the other bacterial disease. मैंने मैंने आपको बताया था पाँच डिजीजेज, पांच ऐसी डिजीजेज हैं जो बैक्टीरिया से होती हैं, तो तीन इसमें इसमें नीचे भी दिया गया dysentery, plague, diphtheria etcetera some of the other bacterial. तो आप यहीं बगल में एनसीईआरटी में आप लिख लीजिए बैक्टीरियल disease लिखिए, हेडिंग डालिए और हल्का सा लाइन मार के लिख लीजिए कौन कौन सी disease बैक्टीरिया से होती है। पांच इसमें हो गए, दो तो डिस्क्राइब की गई हैं, एक क्या, एक टाइफाइड, दूसरा निमोनिया, और तीन ये और दे दी गई, तो पांच आप लिख लीजिए अपने मन से। क्या क्या लिखेंगे, typhoid, pneumonia, dysentery, plague, diphtheria, पांचों आप लिख लीजिए अपना, ठीक है। फिर अब आते हैं वायरसेस पर। Many viruses also cause disease in human being. बहुत से वायरस हैं, कुछ वायरस हैं जो ह्यूमन में क्या करते हैं, disease काज करते हैं, जिसमें rhino viruses represent one of such group of viruses which cause one of the most infectious human ailment, ठीक है। The common cold, जो कि क्या काज करता है, कॉमन कोल्ड काज करता है। They infect the nose and respiratory passage, ठीक है। ये क्या करते हैं, इन्फेक्ट करते हैं नोज को और रेस्पिरेटरी पैसेज को। और but but not the lung, सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको टिक कर लिए। रेड पेन है आपके पास, रेड पेन आप लेके बैठा करिए, ठीक है, थोड़ा हट के दिखता है, इसमें फैलता भी नहीं, उसका कलर फैलता नहीं है बुक्स में, ठीक है। आप ब्लू और ब्लैक से अगर गोला करेंगे तो फैल जाता है उसका कलर, तो आप रेड लेके बैठिए और जो बट not the lung लिखा है उसको गोला कर दीजिए, क्योंकि आपने देखा होगा निमोनिया में एल्वियोला, लंग की एल्वियोलाई जो है इफेक्ट हो रही थी, लेकिन सबसे बड़ी बात कॉमन कोल्ड में क्या जानने वाली है, इसमें लंग इफेक्ट नहीं होता है भैया, लंग इफेक्ट नहीं होता, इसको आप जो है एकदम गांठ बांध लीजिए, ठीक है, इन्फेक्ट नहीं होता इसमें लंग, ठीक है। तो आप इसको जान लीजिए। और इसमें क्या क्या इन्फेक्ट होता है, इसमें आपका इन्फेक्ट होगा नोज और रेस्पिरेटरी पैसेज, ठीक है। इसमें इसके क्या क्या सिम्टम्स हैं, common cold is characterized by nasal congestion, discharge, sore throat, hoarseness, cough, headache, tiredness, ये सब आप इसके सिम्टम्स हैं, आप इसको याद कर लीजिए। Nasal congestion, discharge, sore throat, hoarseness, cough, headache. देखिए जो जो ये नॉर्मल चीज़ें हैं, एनसीईआरटी के आपको हर वर्ड पर ध्यान देना होगा, हर लाइन आपको याद होनी चाहिए, लेकिन जो चीज़ें मैं स्पेशली बता दूं वो एक की पॉइंट की तरह है, वो तो ज़रूर ही, मतलब जब आप रिवाइज करें ऐसा हो कि आप एनसीईआरटी से दो तीन बार अच्छे से पढ़ें, ठीक, तो आपको लगभग जो कॉमन चीज़ें हैं वो याद हो जाएंगी। लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं जिन पे हमारा हमारी नज़रें नहीं पड़ती हैं, जैसे अभी बट not the lung, तो आपको नहीं पता हुआ होगा कि न्यूमोनिया में लंग इन्फेक्ट होता है क्योंकि उसमें एल्वियोलाई फ्लूइड भर जाता है, लेकिन इसमें लंग नहीं होता है कॉमन कोल्ड में इन्फेक्ट, इसमें सिर्फ नोज और रेस्पिरेटरी पैसेज, तो ये चीज़ें जानने वाली हैं, ठीक। फिर उसके बाद क्या आता है, और three to you which usually last for three to seven day, तीन से सात दिन में अपने आप ठीक हो जाता है, इसलिए इसमें कोई दवा ववा लेने की खास ऐसे ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन फिर भी आपको लेना, मेरी सलाह सिर्फ पैरासीटामोल। मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मैं कोई सलाह नहीं दे रहा हूँ भैया, नहीं तो कहीं जाओ रिपोर्ट कर दो मेरे खिलाफ।
तो ऐसा नहीं है, तो मतलब ऐसे बता रहा हूँ जनरली। और droplets resulting from cough or sneezes of an infected person are either inhaled directly or transmitted through contaminated objects such as pens, cup, books, cup, doorknobs, computer keyboard, mouse and cause infection in a healthy person. मतलब droplet resulting from infected person से जो निकलेगा वो डायरेक्टली आप एक्वायर कर लें, डायरेक्टली आप इनहेल कर लें या ले लें किसी तरीके से, या फिर आप उसके द्वारा उपयोग किए गए किसी सामान जो जिसको जिसे वो टच किया और पेन से लिखा, आप उसकी पेन मांगे, उसको जो है कॉमन कोल्ड था, उसमें उसका वायरस था, आप उसको एक्वायर कर लिए तो आपको भी हो जाएगा। उस समय अगर ये आपकी इम्यूनिटी वीक हुई, कभी-कभी होता है हमारी इम्यूनिटी सही चल रही है तो फाइट करके उसको हरा भी देती है, ऐसा नहीं है कि हो ही जाएगा। क्योंकि हमने देखा होगा किसी ग्रुप में दस लोग हैं, एक व्यक्ति को जो है कॉमन कोल्ड रहा हो तो उसमें एक दो लोग इन्फेक्ट हुए, एक दो लोग, बाकी लोग बच गए, तो मतलब उनकी इम्यूनिटी हो सकता है उस टाइम पे अच्छी रही हो, तो ऐसा होता है। फिर आते हैं हम लोग प्रोटोजोआन से होने वाले डिजीजेज के बारे में, जिनमें दिया गया है मलेरिया। तो some of the human diseases are caused by protozoan. You might have heard about malaria disease man has been fighting since many years. Plasmodium, a tiny protozoan, responsible for the disease. Different species of Plasmodium, P vivax, P malaria and P falciparum. इसकी स्पीसीज जो है तीन, वाइवैक्स, मलेरिया और फैल्सीपेरम। पी मतलब प्लाज्मोडियम, ठीक है, are responsible for the different type of malaria. Of these malignant malaria caused by Plasmodium falciparum is most serious one and can even be fatal. मैंने आपको बताया था मैलिग्नेंट मलेरिया किसके द्वारा काज होता है, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम के द्वारा, ठीक। और is the most serious one and can even be fatal. Let us take a glance at the life cycle of Plasmodium, ठीक है। तो प्लाज्मोडियम की यहाँ पर लाइफ साइकिल दी गई। Plasmodium enters the human body, human body में इंटर करता है एज एज स्पोरोजोइट, स्पोरोजोइट्स के फॉर्म में, ठीक है। Through the bite of infected female Anopheles mosquito, मतलब किसके द्वारा, फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो जो होता है वही इसको ट्रांसमिट करता है, तो उसके जो है बाइट के थ्रू जो है ये स्पोरोजोइट के फॉर्म में ह्यूमन बॉडी में जाता है। The parasite initially multiply within the liver cell. Liver जो पैरासाइट होता है लीवर सेल में इनिशियली मल्टीप्लाई होगा खूब, और then attack the red blood cell, और उसके बाद रेड ब्लड सेल पे चला आरबीसी, पहले लीवर सेल में जो है मल्टीप्लाई होगा कई, मतलब मल्टीप्लाई होने क्या मतलब है, एक, एक स्पोरोजोइट है उससे कई बन रहे हैं, उसका डिवाइड हो हो के उसकी सेल उसके स्पोर कई हो रहे हैं पूरा, ठीक है। तो उसके बाद ये कहाँ पे जाएगा, उसके बाद पैरासाइट इनिशियली लीवर सेल में जो है मल्टीप्लाई होगा और अटैक करेगा रेड ब्लड सेल आरबीसी पर, रिजल्टिंग इन their rupture, और उन्हें रप्चर कर देगा। रप्चर होने का मतलब है उन्हें रप्चर करने मतलब होता है फोड़ देना, ऐसा कुछ होता है ना, खराब कर देना कोई चीज़, उसका मतलब रप्चर। तो रप्चर कर देगा। Rupture RBC associated, associated with release of toxic substance. जो रप्चर आरबीसी है उससे क्या रिलीज होगा, टॉक्सिक सब्सटेंस, इसका नाम है हीमोजोइन। इसको आप लिख टिक कर लीजिए, इसको भी रप, जो toxic substance, toxic substance haemozoin को आप गोला बना लीजिए, जो कि आरबीसी से रिलीज होता है। ये कब रिलीज होता है, जब जो है अटैक करता है उसके ऊपर स्पोरोजोइट, स्पोरोजोइट जब आरबीसी में चला जाता है, ठीक, उसको रप्चर कर देते हैं। वो चीज़ responsible for the chill and high fever. यही हीमोजोइन ही जो है क्या है, ये जो है रिस्पॉन्सिबल होता है chill high fever occurring every 3 to 4 days. When a female Anopheles mosquito bites an infected, जब कोई फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो बाइट करेगी किसी इन्फेक्टेड पर्सन को जिसको हुआ है मलेरिया, अगर उसको काट रही कोई फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो, तो इसी को यही चीज़ समझने वाला है, इसी पॉइंट में जो ज़्यादा समझने वाला है, उसके बाद तो सब रटने वाला ही है। इसके बाद जो disease है वो ज़्यादातर ज़्यादा उतने कॉन्सेप्चुअल, यही कॉन्सेप्चुअल है। तो when a female Anopheles mosquito bites an infected person, कोई फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो जब किसी इन्फेक्टेड पर्सन को काटेगी, बाइट करेगी, उसका जो है blood, these parasite enter the mosquito's body, ये पैरासाइट कहाँ जाएंगे, मॉस्किटो के बॉडी में जाएंगे। जब उसको काटेगी तो मॉस्किटो के बॉडी में जाएगा, उसका खून जो है जाएगा नहीं blood, and undergo further development, और उसमें जाके वो फर्दर डेवलपमेंट होगा उसका मॉस्किटो के अंदर। The parasites multiply within them to form sporozoites that are stored in the in their salivary. जो पैरासाइट होगा मल्टीप्लाई होगा विद इन देम, उनमें मल्टीप्लाई होगा और फार्म होगा क्या, स्पोरोजोइट फॉर्म होगा। क्योंकि ह्यूमन में अभी ऊपर वाली लाइन में हमने क्या पढ़ा, स्पोरोजोइट्स के फॉर्म में जाता है ये। ह्यूमंस के अंदर जो मलेरिया का जो प्रोटोजोआन है स्पोरोजोइट्स के फॉर्म में जाता है, तो स्पोरोजोइट्स के फॉर्म में जाता है, लेकिन जब ये लेता है वहाँ से, कहाँ से, ब्लड से लेता है, तो पैरासाइट के फॉर्म में। तो पैरासाइट्स क्या होते हैं, मल्टीप्लाई विद इन द, मतलब इसमें जब जाएगा मॉस्किटो में, मॉस्किटो में पैरासाइट्स का मल्टीप्लाई होंगे पैरासाइट्स, उसके बाद ये मेच्योर होकर स्पोरोजोइट के फॉर्म में हो जाएंगे, ठीक है। और स्टोर्ड कहाँ हो जाएंगे, सलाइवरी ग्लैंड में। किसके सलाइवरी, मॉस्किटो के सलाइवरी ग्लैंड में। Then these mosquito bites human, जब ये उसके बाद ये मॉस्किटो क्या होगा, किसी ह्यूमन को फिर से बाइट करेंगी और उसका ब्लड बाइट करेंगी, तो the sporozoites are introduced into his या हर बॉडी, फिर से स्पोरोजोइट क्या होगा, उसकी बॉडी में फिर चला जाए। इसी तरीके से क्या होगा, thereby initiating the event mentioned above, इस तरीके से यही इवेंट चलता रहता है।
कौन सा इवेंट? इन्फेक्टेड पर्सन को काटेगा, उसका पैरासाइट आएगा मॉस्किटो के अंदर, मॉस्किटो के अंदर उसका फर्दर डेवलपमेंट होगा, मल्टीप्लाई होगी, स्पोरोजॉइट के फॉर्म में हो जाएगी, फिर वो काटेगा, उसका सलाइवरी ग्लैंड से निकल के फिर किसी हेल्दी पर्सन में जाएगा, वो भी इन्फेक्ट होगा, वो इन्फेक्ट होगा, फिर उसको जब कोई मॉस्किटो, नॉर्मल मॉस्किटो काटेगा, फिर से उसके अंदर वही क्या होगा, उसका आ जाएगा पैरासाइट, फिर उसकी पैरासाइट फिर मल्टीप्लाई होगा, फिर फर्दर डेवलपमेंट होके मॉस्किटो के अंदर ही हो रहा है डेवलपमेंट, उसको अब डेवलपमेंट होकर स्पोरोजॉइट फॉर्म में हो जाएगा, फिर स्पोरोजॉइट जब फिर वो किसी को काटेगी सलाइवरी ग्लैंड के थ्रू, फिर नॉर्मल ह्यूमन को काट रही है, किसी जो सही है उसको काटेगी, उसको भी फिर हो जाएगा। यही साइकिल चलती रहती है अनवरत, लगातार कंटिन्यूअसली यही चलता रहता है। ठीक है, इसमें क्या दिया गया है, तो when these mosquito bites a human and introduce, हाँ दीदी यहाँ से, यहाँ से पढ़ना था ना, thereby initiating the events mentioned above, मतलब यही जो इवेंट ऊपर दिया गया यही चलता रहता है, शुरुआत हो जाती है इसकी। It is interesting to note that the malarial parasite requires two host. मैंने आपको बताया था कि मलेरियल पैरासाइट जो होता है रिक्वायर करता है दो होस्ट को, ठीक है, तो दो रोस्ट, दो होस्ट को ये क्या करता है, <clears throat> रिक्वायर होती है, इसको रिक्वायरमेंट होती है दो होस्ट की, ठीक है। दो होस्ट कौन कौन को है, human and mosquito. To complete its life cycle, इसको लाइफ साइकिल अपनी कंप्लीट करने के लिए दो होस्ट की जरूरत पड़ती है, एक ह्यूमन और एक मॉस्किटो, दो चीज़ों की इसको रिक्वायरमेंट होती है मलेरियल पैरासाइट को। To complete its life cycle the female Anopheles mosquito is the vector. Vector मतलब ट्रांसमिटिंग एजेंट को ही वेक्टर कहते हैं। तो यही क्या फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो ही क्या होती है, वेक्टर होती है, जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाने का कार्य कर रही है। अगर ये ना होती तो शायद मलेरिया ना होता, क्योंकि जब ये ट्रांसफ़र न करती तो मलेरिया किसी के और किसी को होता नहीं। अब आप देखिए यहाँ पर आपको दिया गया है, एक फिगर दिया गया है, बिल्कुल आप फिगर को ऐसे खोल लीजिए, मैं शो कर दे रहा हूँ, आज यही तक मैं पढ़ाऊंगा अभी, इससे ज़्यादा नहीं। तो आप फिगर को देख लीजिए, इधर दिया गया है, ये, ये वाले बात कर रहा हूँ मैं। तो आइए इसको आप देखिए, इसमें आप देख रहे होंगे हाथ का फिगर बना है, इधर हाथ का फिगर बना है ना, इस पे क्या हो रहा है, मॉस्किटो बाइट कर रहा है। यहीं से देखेंगे हम लोग जहां पर हाथ से, when the mosquito bites another human sporozoite are injected with bite, मतलब मॉस्किटो जब किसी ह्यूमन को काट रहा है तो जो स्पोर, स्पोरोजोइट है वो कहाँ जा रहा है, ह्यूमन के अंदर जा रहा है, ठीक है, ह्यूमन के अंदर गया, जिसको मतलब मॉस्किटो के पास है स्पोरोजोइट, तो मॉस्किटो का स्पोरोजोइट ह्यूमन के अंदर गया, फिर क्या होगा, पैरासाइट स्पोरोजोइट, मतलब जिसको पैरासाइट को स्पोरोजोइट कहते हैं, वो क्या होगा, reach the liver through the blood, ठीक है, पहुंच जाएगा लीवर में थ्रू द ब्लड, ब्लड के through. The parasite reproduce asexually in the liver cell. Liver cell में क्या होगा, ये रिप्रोड्यूस होगा, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा इसमें। Bursting the cell and releasing into the blood, और सेल जो है बस्ट हो जाएगी और ब्लड में रिलीज हो जाएगी, ठीक है, रिलीज हो गए हो जाएगी। उसके बाद फिर एरो लगा के लिखा गया है parasite reproduce asexually in the red blood cells. तो पैरासाइट्स क्या होंगे, रिप्रोड्यूस होंगे एसेक्सुअली रेड आरबीसी में, रेड ब्लड सेल मतलब आरबीसी में, और क्या हो जाएगा, and causing cycle of fever, और साइक फीवर काज करेंगे। वही हीमोजोइन, जब ये बस्ट होंगी आरबीसी तो उसमें हीमोजोइन निकलेगा, वही तो जो है कारण होता है फीवर का, तो वही फीवर होगा एंड अदर सिम्टम, और भी जो लक्षण है वो भी आ जाएंगे। और released parasite infect new red blood cell, मतलब जो रिलीज्ड पैरासाइट होंगे वो फिर से जो है किसको इन्फेक्ट करेंगे, और जो सभी आरबीसी हैं उनको इन्फेक्ट, इन्फेक्ट, इन्फेक्ट करेंगे, और फिर वहाँ से जो है ये सब जाएंगे कहाँ, लीवर सेल में मैच्योर हुए, यही सब प्रोसेस हमेशा चलता रहे। फिर उसके बाद देखिए फिर एरो लगा के क्या लिखा गया है, sexual stage develop in the red blood cell. इसमें सेक्सुअल स्टेज देख रहे हैं आप, एक सेल से दो सेल बन रही, मेल एंड फीमेल, तो ये बन गई। उसके बाद इसको गैमीटोसाइट्स बन जाएंगे। उसके बाद फीमेल मॉस्किटो फिर से गैमीटोसाइट्स को कहाँ से ले रही, with the blood meal, blood meal के साथ फिर से निकाल रही ह्यूमन के अंदर से। अब ये नॉर्मल वाला मास, पहले क्या हुआ था कि मॉस्किटो ने दिया था ह्यूमन को, सारी प्रोसेस हुई, मॉस्किटो जो पैरासाइट्स उन्हें इन्फेक्ट किया, तमाम सिम्टम आए, आदमी की इतनी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। और फिर क्या हुआ, जिस, जिस व्यक्ति को है ये मलेरिया उसको फिर से मॉस्किटो ने काटा, नॉर्मल मॉस्किटो ने, फीमेल एनाफिलीज ने, जब उसको फिर ये काट रही तो आप देख रहे हैं कि फिर से ये क्या हो रहा है, फिर से इसको ली और उसका fertilization and development takes place in the mosquito. आपको ये चीज़, ये पॉइंट भी आप गोला कर लीजिए, फर्टिलाइजेशन एंड डेवलपमेंट ये है, देखिए मैं दिखा दे रहा हूँ, fertilization and development take place in mosquito guts, ठीक है, मॉस्किटोज गट्स यहाँ पे दिए गए, यहाँ पे मॉस्किटो के गट्स में हो रहा है सब, ठीक है। फर्टिलाइजेशन और डेवलपमेंट कहाँ कोई का कोई पूछ लेगा तो क्या बताएगा, मॉस्किटोज गट्स। उसके बाद क्या होगा, फिर एरो लगा के लिखा गया mature infective stage sporozoite escape from the gut and migrate to the mosquito salivary gland. मतलब ये क्या होगा, स्पोरोजाइट एस्केप होगा उसके गट से और कहाँ चला जाएगा, सलाइवरी ग्लैंड में चला जाएगा मॉस्किटो, और फिर से वो किसी ह्यूमन काटेगा, फिर उसके अंदर डाल देगा। यही प्रोसेस बार बार चलता है। इसमें नीचे दिया भी गया stages in the life cycle of Plasmodium. तो मैंने यहाँ तक ख़त्म कर दिया है, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.